हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज हम जो है सारे फार्मूलों का रिवीजन करेंगे जो कि surface area volume class tenth की मैथ का चैप्टर नंबर थर्टीन है। तो उसमें हम एक एक करके सारे फिगर्स के फार्मूले को रिवाइज करेंगे, चाहे वो surface area हो, चाहे वो कर्व्ड surface area हो या वॉल्यूम हो, ठीक है। तो सभी का हम रिवीजन करेंगे, तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमारा जो पहला टॉपिक है वो है cuboid. Cuboid को हिंदी में घनाभ कहते हैं। ऐसा फिगर बनता है हमारा। तो इसमें ये होता है हमारा लेंथ, ये होता है हमारा ब्रेथ और ये हो जाता है हमारा हाइट। क्या हो जाता है? हाइट। तो एक cuboid में लेंथ, ब्रेथ, हाइट होता है। तो यहाँ पर सबसे पहले cuboid में आता है टीएसए, ठीक है। TSA stand for total surface area. TSA stand for what? Total surface area of a cuboid. तो देखिए total surface area of a cuboid होता है two into L into B plus B into H plus L into H, ठीक है। तो ये होता है हमारा tsa of a cuboid. अब आता है हमारा area of four wall, area of four wall, और इसी को हम बोल सकते हैं एलएसए। क्या बोल सकते हैं? एलएसए। एलएसए क्या होता है? लेटरल surface area, ठीक है। क्या होता है? Lateral surface area. Lateral surface area जो होता है वो ऐसे ऐसे होता है, जो वर्टिकल वाला होता है उसे हम लेटरल surface area बोलते हैं। तो एलएसए होता है किसी भी cuboid का two into L plus B into H, ठीक है। ये होता है हमारा लेटरल surface area या फिर area of four wall of a cuboid. अब बात करते हैं वॉल्यूम की, ठीक है। तो जो हमारा वॉल्यूम का फार्मूला होता है वो होता है L into B into H, यानी कि length into breadth into height जो होता है वो क्या होता है? वॉल्यूम होता है। अब देखो एरिया के केस में जो यूनिट होती है उसका स्क्वायर होगा, जैसे कि centimetre square, kilometre square, millimetre square, जबकि वॉल्यूम में यूनिट का क्यूब होता है। क्या होता है? यूनिट का क्यूब होता है, क्यूबिक यूनिट होती है, जैसे कि मीटर क्यूब, किलोमीटर क्यूब, है ना। तो ये हमारे फार्मूले हो गए, ये हो गया टीएसए, एरिया फोर वॉल, और ये हो गया वॉल्यूम। अब आप इसको राइट डाउन कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम क्यूब के बारे में पढ़ेंगे। तो हमारा सेकंड टॉपिक है क्यूब। क्यूब को हिंदी में घन कहते हैं। क्यूब की जो साइड होती है, सारी साइडें वो इक्वल होती हैं, तो उसे ए से रिप्रेजेंट करा जाता है। इसका length A, breadth A, height A, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि जो टोटल surface area होगा tsa of a cube वो होगा सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है। और जो एरिया फोर वॉल होगा एरिया ऑफ फोर वॉल, या फिर जो एल एस ए होगा वो होगा फोर ए स्क्वायर। क्या होगा? Four A square. Volume की अगर हम बात करें तो वॉल्यूम जो होता है वो होता है A into A into A, means हम इसे लिख सकते हैं ए क्यूब। क्या राइट कर सकते हैं? ए क्यूब, ठीक है। तो ये तीन फार्मूले होते हैं आपके क्यूब में। अब आप इसको राइट डाउन कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट है हमारा सिलेंडर, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सिलेंडर। सिलेंडर को हिंदी में बेलन कहते हैं। बेलन देखो कुछ ऐसा होता है पाइप के जैसा, तो ये हमारा होता है बॉटम और ये होता है टॉप और ये होता है इसकी कर्व्ड सरफेस, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया हमारा टॉप, ये हो गया हमारा बॉटम और ये हो गया हमारा कर्व्ड सरफेस, ठीक है। तो जो कर्व्ड surface area है उसे हम लोग सी एस ए बोलेंगे। ये होगा हमारा बॉटम एरिया और ये होगा हमारा टॉप एरिया, ठीक है। तो वैसे तो यहाँ पर जो कर्व्ड surface area बनता है किसी भी सिलेंडर का, C S A of cylinder is equal to two pi R H, ठीक है। ये फार्मूला होता है सिलेंडर के कर्व्ड surface area का सी एस ए। इन शॉर्ट में कर्व्ड surface area को क्या बोलेंगे? सी एस ए। तो C S A of cylinder is equal to two pi R H. अगर हम बात करें इसके टी एस ए का, मीन्स टोटल surface area, तो वो होता है two pi R under bracket H plus R, ठीक है। वॉल्यूम की अगर हम बात करें तो वॉल्यूम होता है पाई आर स्क्वायर एच। क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच। अब देखो जो हमारा सिलेंडर होता है उसमें एक केस और आता है हालो सिलेंडर का। साथ ही साथ में यहाँ पर कुछ और भी फार्मूले देख लो। कभी-कभी इसमें सरकमफ्रेंस का भी फार्मूला लगेगा, C is equal to pi D और टू पाई आर, ठीक है। अगर एरिया की बात करें सर्किल का, ये जो बेस एरिया है और टॉप एरिया है वो सेम होगा, तो एरिया ऑफ सर्किल का फार्मूला लगेगा पाई आर स्क्वायर. क्या लगेगा? Pi R square. अब कभी-कभी बात आ जाती है हालो सिलेंडर की, किसकी? तो अब हम यहाँ पर बात करेंगे हालो सिलेंडर के बारे में। हालो सिलेंडर को हिंदी में खोखला बेलन कहते हैं। तो हालो का मतलब देखो ये होता है जो बीच में है ना वो गैप होती है, बीच में कुछ फिल नहीं होता है, ये सॉलिड सिलेंडर नहीं होता है। तो ऐसे केस में देखो क्या होता है कि यहाँ पर कुछ ऐसे इतनी मोटाई होती है ये वाला सेक्शन, और इसको मान लीजिए टी है। देखो यहाँ से लेकर के यहाँ तक जब हम देखेंगे तो ये वाला हमारा आउटर रेडियस है, यानी कि जो बाहरी वाला सिलेंडर का सरफेस है उसका रेडियस है, उसे हम कैपिटल आर लेंगे, और ये वाला जो होता है हमारा ये इनर रेडियस है, इसे हम स्मॉल आर लेंगे। तो ये होता है capital R is equal to small R plus T, यानी कि outer radius is equal to inner radius plus thickness, यानी कि मोटाई। तो ये हो गया हमारा रेडियस का फार्मूला। अब यहाँ से देखो जो कर्व्ड surface area बनेगा आउटर का, आउटर सी एस से टू पाई आर एच, और जो इनर सी एस ए बनेगा यानी कि inner curved surface area, inner C S A is equal to होगा two pi small R H. Small R क्या है? इनर रेडियस है। इस केस में हाइट जो है वो सेम है, वो चेंज नहीं है। अब देखो तो फिर टी एस ए का फार्मूला क्या होगा? T S A of cylinder, ठीक है। तो हालो सिलेंडर के केस में जो टी एस ए होगा वो होगा two pi under bracket capital R plus small R into capital R minus small R plus H. क्या हो गया? जो टी एस ए होगा, T S A of hollow cylinder, वो होगा two pi capital R plus small R capital R minus small R plus H. यहाँ से वॉल्यूम का फार्मूला क्या होगा? Volume of a hollow cylinder. तो देखो जो वॉल्यूम होगा उसका फार्मूला होगा pi capital R square minus small R square into H. अब देखो इसको आप ऐसे भी राइट कर सकते हो, चूंकि A square minus B square का फार्मूला क्या होता है, A plus B A minus B. तो यहाँ पर जो आर कैपिटल आर स्क्वायर है और माइनस स्मॉल आर स्क्वायर है वो इस फार्मूले पर बेस्ड है। तो इसको हम ऐसे भी राइट कर सकते हैं, pi capital R plus small R capital R minus small R into H, ठीक है। तो ये दोनों फार्मूले हमारे हो सकते हैं किसके, volume of a hollow cylinder. तो सिलेंडर के केस में हमारे इतने फार्मूले बनते हैं। आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। तो नेक्स्ट है हमारा कोन, इसे हिंदी में शंकु कहते हैं। कोन हमारा कुछ इस तरीके का दिखता है, जो जोकर का कैप होता है या जो बर्थडे कैप होता है या कोन वाली आइसक्रीम होती है, तो वो सभी किसके फॉर्म में होती है, कोन के फॉर्म में होती है। ये वाला हमारा रेडियस होता है, ये हाइट और ये एल होता है जिसे हम सलेंट हाइट कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो सबसे पहले हमारा curved surface area of cone होता है सी एस से पाई आर एल, उसका फार्मूला क्या होता है, पाई आर एल। अब अगर बात करें टी एस ए ऑफ अ कोन, तो ये होता है हमारा pi R under bracket L plus R, ठीक है। वॉल्यूम की बात करें, वॉल्यूम ऑफ अ कोन, देखो जो सिलेंडर का वॉल्यूम होता है उसका फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच। इसको वन अपान थ्री से डिवाइड कर दो तो क्या बन जाएगा, वॉल्यूम ऑफ कोन बन जाएगा। So volume of cone is equal to one upon three pi R square H. तो ये हो गया हमारा कोन का फार्मूला। सी एस ए क्या हो गया, C S A of a cone pi R L, T S A of a cone pi R under bracket L plus R, volume of a cone one upon three pi R square H. अब देखो यहां से हमें जो ये स्लेंट हाइट है ना, एल को हम बोलते हैं स्लेंट हाइट। इसको कैलकुलेट करने का फार्मूला होता है H square plus R square. पर कभी-कभी हमें इस फार्मूले से फाइंड करना होता है आर या एच, तो उस केस में आप ऐसे अप्लाई कर सकते हो, L square is equal to H square plus R square. Basically ये जो फार्मूला है ये पाइथागोरस थ्योरम पर बेस्ड है, तो आप इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। तो देखो नेक्स्ट है हमारा स्फेयर। स्फेयर को हिंदी में गोला कहते हैं, यानी कि जो गेंद होता है वो स्फेयर होगा। तो स्फेयर में सिर्फ और सिर्फ रेडियस होती है। यहाँ से हमें दो चीजें मिलेंगी, एक मिलेगा surface area of sphere, क्या मिलेगा? Surface area of sphere. Surface area of sphere का फार्मूला होता है फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। दूसरा हमें मिलता है volume of sphere, क्या मिलता है? Volume of sphere. तो volume of sphere का फार्मूला होता है four by three pi R cube, ठीक है। क्या होता है? Four by three pi R cube. ये हमारा है volume of sphere. अब इसका एक टॉपिक होता है हेमीस्फेयर। क्या होता है? हेमीस्फेयर। हेमीस्फेयर मतलब आधा गोला, इसको बोलते हैं अर्ध गोला, ठीक है। तो अगर हम इसकी बात करें तो इसमें जो हमारा surface area का फार्मूला होता है, surface area of hemisphere, वो होता है हमारा टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अब देखो जो हमारा हेमीस्फेयर होता है वो कुछ ऐसे बनता है, ठीक है। तो स्फेयर में तो सिर्फ सरफेस surface area होता है, लेकिन हेमीस्फेयर में ये वाला भी एरिया आ जाता है। तो अगर हम बात करेंगे इसके टोटल surface area की, यानी कि tsa of hemisphere, तो उसका जो फार्मूला होता है वो होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. क्या होता है? Three pi R square. अब अगर हम बात करें volume of hemisphere, तो volume of hemisphere जो होता है वो होता है two by three pi R cube. क्या होता है? Two by three pi R cube. अब यहाँ से देखो कुछ और चीजें हैं, जैसे अगर मान लो हमें डायामीटर दिया है, उससे रेडियस फाइंड करना है, तो एक तो फार्मूला होता है D is equal to two R. अगर हमें रेडियस फाइंड करना है तो डी बाई टू। अगर मान लो सरकमफ्रेंस दिया है तो सरकमफ्रेंस का फार्मूला होता है टू पाई आर, या फिर डी के टर्म में देखें तो पाई डी। तो इस प्रकार के फार्मूले का यूज हम कर सकते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करते समय। तो आप इसे राइट डाउन कर लीजिए या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
अब देखो यहाँ पर कुछ टर्मिनोलॉजी की बात करते हैं कि किसको क्या कहते हैं। देखो यहाँ पर जो एल है वो लेंथ होगा, बी ब्रेथ होगा, एच हाइट होगा, जो हमारा कैपिटल आर है वो आउटर रेडियस होगा, जो स्मॉल आर है वो इनर रेडियस होगा, टी जो होगी वो विड्थ होगी, स्मॉल ए जो है वो साइड ऑफ क्यूब होगा, एल जो होगा उसे स्लेंट हाइट बोलते हैं, कोन के केस में स्लेंट हाइट होता है। C S A means curved surface area, L S A means lateral surface area, T S A means total surface area और S A means surface area. बाकी वी वॉल्यूम होगा, ए, कैपिटल ए एरिया होगा, ठीक है। यहाँ से एक बात और जान लो, अगर हमारा कोई एरिया है, ठीक है, तो उसकी जो यूनिट होगी उसका स्क्वायर होगा, क्या होगा, या फिर square unit, S Q unit, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमारा जो डायमेंशन है वो किलोमीटर में दिया है तो एरिया किलोमीटर स्क्वायर में आएगा, मीटर में दिया है तो मीटर स्क्वायर में, सेंटीमीटर दिया है तो सेंटीमीटर स्क्वायर में, मिलीमीटर दिया है तो मिलीमीटर स्क्वायर में, ईटीसी। लेकिन अगर वॉल्यूम दिया है, ठीक है, क्या दिया है, वॉल्यूम, तो वॉल्यूम का होता है क्यूबिक यूनिट, मींस यूनिट का क्यूब, आर क्यूबिक यूनिट, ठीक है। मतलब अगर किलोमीटर में दिया है तो किलोमीटर क्यूब, मीटर में दिया है तो मीटर क्यूब, सेंटीमीटर में दिया है तो सेंटीमीटर क्यूब, मिलीमीटर में दिया है तो मिलीमीटर क्यूब, ईटीसी। तो इस प्रकार से हमारे फार्मूले के क्या दिए गए हैं, यूनिट दिए गए हैं। तो अब आप चाहो तो इन्हें राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।